दोस्तों MIUI 11 Special Theme वीडियो में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है और यहां पर मैं जो Theme लेकर आया हूँ आपके लिए उस Theme के अंदर आपको काफी Colorful सा Amoled Wallpaper देखने को मिल जाता है Home Screen के लिए, साथ मैं Lock Screen के लिए और यहां पर आपको देखने को मिल जाता है काफी Transparent सा Status पार और अगर हम बात करें Lock Screen की तो Lock Screen पर जो Wallpaper है उसमें आपको Animation देखने को मिल जाता है और काफी कमाल की Lock Screen आपको देखने को मिलती है सब्सक्राइब कीजिए Digital Aptar चैनल को और Bell आइकन को यू प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मिल सके मेरी वीडियोज के अपडेट सबसे पहले तो दोस्तों अगर आपको इस तरह की Theme में इंट्रेस्ट है तो ये Theme आपको MI Theme App पर सरच करने से आसानी से मिल जाएगी कि यहां पर मैं आपको दिखा देता हूँ ये Theme कौन सी है तो यहां देखी आप इस Theme का नाम है Next और इसका जो डवलपर है जो डिजैनर है उनका नाम है बिग ड्रॉब तो दोस्तों इस Theme को अपलाई करने के बाद आपको कुछ इस तरह का लुक देखने को मिलता है सेटिंग्स में जो कि मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया है यहां पर वाइट बैक्ग्राउंड पर वाइट टेक्स बिल्कुल समझ में नहीं आता है तो यहां अगर हम बात कर में डायल पड या, डायल पड पर की तो यहां पर आपको काफी अच्छा सा लुक देखने को मिलेगा मैसिजिंग में भी आपको बहुत ही वेकार लुक मिलेगा क्योंकि टेक्स्ट आपको दिखता ही नहीं है अब यहां बात कर लें lock screen की तो lock screen पर जो wallpaper है उसमें animation आपको देखने को मिलता है और काफी कमाल का लगता है यह animation और यहां अगर हम right swipe करते हैं screen पर तो आपको एक और यहां पर shortcuts मिल जाते हैं काफी countdown है weather info है इस तरह से आपको alarm है flash light है तो यह सारी चीजे ठीक हैं लेकिन यहां पर जो आपको settings में problem आते हैं जो messaging problem आते हैं उसके लिए मैंने एक तरीका रिगाला मैंने यहां पर dark mode को enable कर दिया है उससे कहा है कि मेरा जो status वार है बो तो change हो गया default वाला लुक आ गया है लेकिन यहाँ पर मुझे dial pad, messaging, settings इन में कोई problem नहीं आई है तो अगर आपको ये theme पसंद है तो आप इस theme को dark mode enable करके use कर सकते हैं तो आज की वीडियो में दोस्तों बस इतना ही है अगर ये वीडियो आपको पसंद रहा है तो इस वीडियो को like कर दीजे, share कर दीजे और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को भी subscribe कर लीजे क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरह के वीडियो लेके आता रहता हूँ